नमस्कार, आदाब दोस्तों, Mumbra एक्सप्रेस में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी जानकारी देंगे जो आपके जानने के लिए ज़रूरी भी है और दिलचस्प भी। तो आइए आज हम चलते हैं KNOWLEDGE is power के एपिसोड नंबर वन पर। दोस्तों, मोबाइल फ़ोन आज की दुनिया में इंसान की ज़िंदगी का एक अहम साधन बना हुआ है। हर एक घर में बड़ों से लेकर के छोटों तक के हर किसी के पास अपना खुद का पर्सनल सेलफोन या तो टैबलेट होता है। मगर यदि कोई हमसे पूछ ले कि इस मोबाइल फ़ोन की स्थापना किस कंपनी ने की थी, कब की थी और पहला कॉल कब लगाया गया था, तो इसका जवाब देना हमारे लिए बहुत मुश्किल होगा। तो चलिए आज हम आपको बताते हैं कि पहला मोबाइल फ़ोन किस कंपनी ने लॉन्च किया था और वो कौन शख्स था जिसने पहले मोबाइल फ़ोन पर बात की। दोस्तों, मोटोरोला वो कंपनी है जिसके एक इंजीनियर ने, जिनका नाम Martin cooper था, मोबाइल फ़ोन की पहले मोबाइल फ़ोन की दुनिया में खोज की और स्थापना की। यह खोज उन्होंने थर्ड अप्रैल नाइनटीन सेवेंटी थ्री मतलब तीन अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को पहले मोबाइल फ़ोन की खोज की गई, जिसका नाम Dynotac eight hundred x रखा गया। और उस वक्त में उस मोबाइल फ़ोन की मार्केट वैल्यू थी फोर थाउजेंड डॉलर्स। मतलब यदि अगर हम आज की भारतीय मुद्रा के हिसाब से कैलकुलेट करें तो लगभग दो लाख रुपयों के ऊपर की कीमत थी उस मोबाइल फ़ोन की। और न्यूयॉर्क सिटी में फिफ्टी थर्ड और फिफ्टी फोर्थ स्ट्रीट पर चलते हुए Martin cooper ने ही उसी दिन पहला कॉल लगाया था और उस पर बात भी की थी, जिसका फ़ायदा आज तक के हमारी दुनिया के सारे लोग उठा रहे हैं। वो मोबाइल फ़ोन की खोज Martin cooper ने थर्ड अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को की थी। धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी नॉलेज ऑफ पावर के अगले एपिसोड में। जब तक के लिए सुरक्षित रहे, सतर्क रहे। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।
प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करें और शेयर करना ना भूलें। और हमसे जुड़े रहने के लिए नीचे बेल आइकन दबाना ना भूलें।